Hello and welcome my dear soul family. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सुरक्षित होंगे। आज की रीडिंग में हम फिर से बहुत ज़्यादा नई एनर्जीज़ के साथ शुरुआत करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन के दिमाग में करंटली क्या चल रहा है, आपके पर्सन करंटली आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और ये भी जानेंगे कि आगे की ओर आपके पर्सन क्या एक्शन ले सकते हैं। तो जब तक मैं कार्ड्स को शफल करूं, आपको एज़ यूजुअल आपके पर्सन का नाम लेना है, जानने की कोशिश करना है कि आपके पर्सन आखिरकार आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज की रीडिंग की। लेके एंजल्स का नाम, अपने पर्सन का नाम लेते रहिए। चलिए कार्ड्स आने शुरू हो गए हैं। Page of cups, six of swords, nine of cups, ठीक है, क्वीन ऑफ कप्स, ठीक है, यहाँ पे आ गया है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। ये आपके पर्सन की करंट एनर्जी मुझे दिख रही है, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पे बता दूँ, वैसे तो बहुत ज़्यादा मुझे आपके पर्सन की एनर्जी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लग रही है, पर ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे अर्थ साइन है, वाटर साइन है और सबसे ज़्यादा एयर साइन मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। कप्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा ज़्यादा है। ऐसा लग रहा है कि इस वक्त आप ना काफ़ी ज़्यादा अपने पर्सन के लिए खिंचाव सा महसूस कर रहे हो। और एक चीज़ और मैं यहाँ पे बोल देना चाहूँगी, अभी दो चार दिन मैं वीडियो नहीं डाल पाई, एक्चुअली रीडिंग नहीं कर पा रही थी क्योंकि थोड़ा सा शेड्यूल बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गया था और इसके कारण। पर थर्ड चैनल पे आप में से जितने लोग जुड़े हैं, आप जानते हैं आकाशिक हिंदी टैरो, उस पर रेगुलरली वीडियो आ रही है, ठीक है, उस पर आप सभी देख रहे हैं, हर शाम को आती है, तो उसमें तो कोई कमी नहीं है। पर ये tarot treats पे नहीं डल रही थी और सोलमेट्स टैरो पे नहीं चल रही थी, है ना। तो इसीलिए जल्दी से जाके थर्ड चैनल सब्सक्राइब कर लो क्योंकि उस पर तो रेगुलरली आ रही थी, ठीक है, इन दोनों पे नहीं आ रही थी। तो आप में से बहुत सारे लोगों को ये भी लगा होगा कि अब मैम पता नहीं कहाँ चली गई, पता नहीं रीडिंग डालेंगी कि नहीं डालेंगी, I don't know क्या हो गया। और ये भी आ रहा होगा कि अब हमें अपने पर्सन की करंट एनर्जी कैसे पता चलेगी। तो प्लीज़ वरी मत होया कीजिए। बहुत सारे मैसेजेस पढ़े मैंने बहुत कि आप कहाँ हो, कैसे हो। थोड़ा सा you know season change हो रहा है तो तबीयत भी थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है। तो अभी I am fine, I will try कि मैं रोज़ रोज़ रीडिंग्स को अपलोड करूँ। और हाँ, और ये रीडिंग जो है आपके लिए स्पेशली आपके पर्सन की करंट फीलिंग को लेके है, जेंडरलेस है, जनरल रीडिंग है। दूसरी बात, बहुत लोग मुझे डेली बेसिस पे पता नहीं कम से कम टेन प्लस मैसेजेस मैं देखती हूँ कमेंट सेक्शन में, आप लोग यही बोलते हो कि शाम की रीडिंग अपलोड कर दो, तो definitely darling I am trying a lot. थोड़ा सा मतलब you know आ जाएँ थोड़ा ट्रैक पे तो शाम वाली वीडियो भी इस चैनल पे आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो क्या होगा, इस चैनल पे एक सुबह आएगी नौ बजे, फिर शाम को सात बजे, सोलमेट्स पे जो दो बजे आती है वो, और वो जो आकाशिक हिंदी टैरो है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप जाके सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। उस पर तो रेगुलरली आ रही है रात को, ठीक है, हमेशा आ रही है। तो आपके लिए पूरा मैंने अरेंजमेंट कर दिया है, तो इस बात के लिए बेफिक्र रहिए, ठीक है। और देखिए, मुझे इस रीडिंग को देख के ऐसा लग रहा है कि आप ना बहुत ज़्यादा आपके पर्सन की तरफ एक खिंचाव सा महसूस कर रहे हो। ऐसा लग रहा है कि जैसे कि गर्मियाँ गई, पूरी गर्मियों भर, मतलब इस सीज़न हो सकता है कि आपको गर्मियाँ बहुत ज़्यादा पसंद हो, पर इस बार क्या हुआ है कि आप ना थोड़ा सा आपका डिस्टर्ब चल रहा है, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि आपको समझ नहीं आया, और ये गर्मियाँ जो पड़ी थी वो बहुत तपती धूप पड़ी थी, आपका हमेशा दिमाग ख़राब रहता था, इरिटेटिंग सा मूड, और इस गर्मी की वजह से, या गर्मी not specifically मैं कह रही हूँ, लेकिन मैं ये कह रही हूँ कि इस सीज़न की वजह से कहीं ना कहीं आपके ब्रेन पे, थॉट्स पे, फीलिंग्स पे भी असर पड़ा है, और इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि आप ना थोड़े ऑफ ट्रैक हो गए। ऐसा लग रहा है कि आप मार्च तक अपना काम ठीक से कर रहे थे, पर यहाँ पे आपके पर्सन की फीलिंग इस वक्त बहुत ज़्यादा आप पे हावी होने लग रही है। ऐसा लग रहा है कि आप काम नहीं कर पा रहे हो, आप हमेशा उनके बारे में सोच रहे हो, और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप आपके पर्सन को ना एक तरीके से मन की आवाज़ से हमेशा पुकार रहे हो। आप उनको हमेशा जो उनके बारे में सोच रहे हो, ठीक है, उन पर ध्यान दे रहे हो, तो ऐसा लग रहा है कि आपके मन में ये चीज़ है कि आप हमेशा उनको पुकार रहे हो, एक तरीके से सोच सोच के वो चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हो कि आओ मेरे पास, ठीक है, प्लीज़ कम टू मी, मुझसे एक बार सॉरी बोल दो, सॉरी बोलने के बाद मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा या माफ़ कर दूंगी। ऐसा लग रहा है कि आप उनको इनविटेशन दे रहे हो। इस वजह से आपके पर्सन का आपकी तरफ एक, मैं देख रही हूँ, ऐसा लग रहा है कि उनके मन में आपके लिए एक प्यार का सैलाब सा आया हुआ है। यकीन मानो, कभी बहुत ही ऊंची जाती है वो लहरें और कभी बहुत नीचे आ जाती है। इसी वजह से इस वक्त मैं आपकी पर्सन की एनर्जी में आपको लेके बहुत ज़्यादा बेताबी, मिलने की बेताबी और बेचैनी। ऐसा लग रहा है ये इंसान दिल में बहुत सारे राज दफन किए हुए हैं, जो ये आपके सामने सारे राज खोल देना चाहते हैं। जो भी इन्होंने आपके लिए अपने दिल में दफन कर रखा है, उस चीज़ को ये अपने अंदर से निकाल देना चाहते हैं, उस चीज़ को ये आपके सामने रख देना चाहते हैं। ये आपसे बहुत ज़्यादा कन्फेशन करना चाह रहे हैं। करंट एनर्जी अगर आप देखोगे तो आप ये महसूस करोगे कि इस पर्सन का जो स्वभाव है वो काफ़ी ज़्यादा हो सकता है कि गुस्सैल रहा हो या बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक रहा हो, पर इस समय की एनर्जी मुझे ये बता रही है कि आपके पर्सन ना इस वक्त महसूस करें आपके लिए बहुत ज़्यादा शांति, वो बहुत शांति से आपके साथ चीज़ों को सॉल्व कर लेना चाहते हैं। मुझे लगता है कि आप दोनों के बीच में कोई झड़प नहीं होगी, कोई छल कपट या कोई गुस्सा, ईगो यहाँ पे नहीं आएगा, झगड़ा नहीं होगा, पर बहुत शांति से, ठीक है। मुझे लग रहा है कि ये पर्सन आपका इंतज़ार कर रहे हैं। और देखो, ये मछली को पकड़ने के लिए ये पानी भी इनके पास है, इसका मतलब समझ रहे हो, ये पर्सन चाह रहा है आपको हर चीज़ प्रोवाइड करना, ये पर्सन आपको हर चीज़ देना चाह रहे हैं। इसका मतलब जो भी आपकी ज़रूरतें हैं आपके रिश्ते को चलाने में काम आएगी, जो भी आपकी ज़रूरतें हैं जो आपके रिश्ते को आगे की ओर बहुत ज़्यादा मजबूत कर देगी, ये पर्सन आपके लिए हर वो चीज़ करना चाहते हैं। ऐसा लग रहा है ये पर्सन अपना बदला हुआ स्वभाव एक तरीके से आपके लिए सरप्राइज़ रख रहे हैं कि जब ये आपसे मिलेंगे ना, ये सरप्राइज़ ये आपको देंगे और आपको शॉक कर देंगे। आपको महसूस होगा इस पर्सन में इतना ज़्यादा चेंज आ रहा है, मुझे लग रहा है कि ये पर्सन आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, पर शर्त यह है कि इस पर्सन को आप चाहिए हो, किसी भी हालत में आप चाहिए हो, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपकी तरफ झुक रहा है, धीरे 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 ये आपकी तरफ झुकाव महसूस कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है, एक चीज़ नज़र आ रही है जो मैं आपको बताना चाहूँगी। आप इस पर्सन को जान रहे हो, आप इस पर्सन को बहुत टाइम से जानते हो, पर आपको पता है कि उनका एक ऐसा नेचर भी है जहाँ पे इसी पर्सन ने आपको एक दिन इतना रुलाया है, इतना रुलाया है कि यही पर्सन एक तरीके से इस वाली एनर्जी में मुझे दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लग रहा है यहाँ पे एक चैनल सॉन्ग है, मैं बताना चाहूँगी, तुझे याद ना मेरी आई किसी से अब क्या कहना, वो वाली एनर्जी नज़र आ रही है। हो सकता है कि आपका फेवरेट सॉन्ग भी हो या आपने कभी हाल फिलहाल में आपके कान में पड़ा हो। आपको यही शिकायत रही है अपने पर्सन से कि अगर इन्होंने ही मेरी बात नहीं समझी तो अब किसी से और क्या ही कहना, ठीक है। अब इन्होंने ही मेरी बात नहीं समझी तो किसी से क्या ही कहना, अगर इन्होंने ही मुझे रुलाया, इन्होंने मुझे धोखा दिया, इन्होंने मेरी बात को नहीं समझा, इन्होंने मुझे नेग्लेक्ट किया, मुझे इग्नोर किया, इन्होंने मुझे दुख दिया, और मुझे लग रहा है कि इस पर्सन को ना कहीं ना कहीं आइडिया था कि आप दुखी हो। मुझे लग रहा है इस पर्सन को कहीं ना कहीं ये चीज़ पता थी कि आप इनके एक्शन से हर्ट हो रहे हो, पर फिर भी इस पर्सन ने पीछे मुड़ते वक्त मुस्कुरा के देखकर आगे बढ़ना ठीक समझा। ये एनर्जी मैं पिक कर पा रही हूँ। यहाँ पे देखो नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी हमें क्या बता रही है। जैसे यहाँ पे एक कप है, फिर यहाँ पे ये है, फिर ये कार्ड है, हमें क्या बता रहा है। नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी ये बोल रही है कि ये पर्सन बोल रहे हैं कि अब मेरे पास वो सब कुछ है जो तुम्हें चाहिए, अब मेरे पास इतने सालों बाद वो सब कुछ है। ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन काम ही यही कर रहे थे।
ये पर्सन अपने ऊपर मतलब you know improvement कर रहे थे, ये अपने ऊपर बहुत ज़्यादा चेंजेस ला रहे थे, ये अपने अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें डालने की कोशिश कर रहे थे जहाँ पे ये अपने आप को बदल सके अपने बेटरमेंट के लिए। ये अपने अंदर वो सारी कमियां दूर कर रहे थे और इसलिए लग रहा है यहाँ पे कप्स की एनर्जी कि ये बैठे हुए हैं आपका इंतज़ार करे हुए। पर यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, ये अपने हाथों को ऐसे फोल्ड करके बैठे हैं। ये अपने हाथों को फोल्ड करके इसलिए बैठे हैं, ये बोलना चाह रहे हैं आपसे कि ये आपको बुला नहीं रहे हैं, ठीक है, ये आपको बुला नहीं रहे हैं, लेकिन ये चाहते हैं कि दोनों की तरफ से ये फीलिंग बहुत ही कंफर्म और स्ट्रॉन्ग हो जाए कि आप भी इनके पास आ जाओ और ये भी आपके पास आ जाए। ये चाहते हैं दोनों की तरफ से फीलिंग स्ट्रॉन्ग हो, आग दोनों की तरफ बराबर हो, ताकि दोनों ऐसे आके मिलो, ठीक है, क्योंकि आपको टाइम देना चाहते हैं। क्योंकि ये देखो क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी, ऐसा लग रहा है कि ये क्वीन यानी कि आप, डजेंट मैटर आप मेल हो फीमेल हो, दोनों के लिए बोल रही हूँ, जो क्वीन है, ठीक है, वो एक्सेप्ट करेगी, प्रपोजल एक्सेप्ट करेगी तो ही वो एक्सेप्ट होगा। इसका मतलब समझिए, मतलब कि सब कुछ ही आपके हाथ में दे रहे हैं, सब कुछ ही आपके ऊपर सौंप रहे हैं। जो आप फैसला लोगे आपका फैसला मालिक सराखों पर। ऐसा लग रहा है आप ऐसी एनर्जी में हो जहाँ पे आपके ऊपर सारी you know authority दे दी गई है कि आप इनको चुनोगे, इनको एक्सेप्ट करना रिजेक्शन आपके हाथ में है, ठीक है। तो ये आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कभी कुछ नहीं करेंगे, ना ही आपको दुख पहुंचाने जैसे काम कुछ करेंगे। ऐसा लग रहा है कि आपको देख के दूर से ये समझ नहीं पा रहे हैं इस वक्त, आपको पढ़ नहीं पा रहे हैं कि आप इनके बारे में क्या सोच रहे हो। तो जब ये आपको पढ़ नहीं पाते तो वो चीज़ इनको बेचैन करती है। ऐसे देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, समझ रहे हो। जब ये आपके बारे में जान नहीं पा रहे तो इनके मन में आपको लेके बहुत ज़्यादा शंका आ रही है। इनके मन में इनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप ना आप इनके साथ वापस आना नहीं चाहते हो, आप आगे बढ़ चुके हो, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि अब आप जान चुके हो कि इनके साथ आपका कोई फ्यूचर नहीं है। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये चीज़ें आपके पर्सन अपने मन में ही सोच सोच के डर रहे हैं इस वक्त। ऐसा लग रहा है कि ये इनका मन का डर है जो मुझे रीडिंग में यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है, जो बार बार उभर के आ रहा है कि इनको डर लगता है, इनको डर लगता है कि आप इनसे ऊपर उठ गए, इनको डर लगता है कि आप इनसे उभर गए हो। ओके, टू ऑफ कप्स की एनर्जी, बड़े पटाखे फूट रहे हैं जी, क्या बात है। टू ऑफ कप्स की energy, king of coins, sorry queen of coins and wheel of fortune. देखो ध्यान से देखिए कार्ड्स, इससे हमें बहुत ज़्यादा अभी क्लैरिटी मिल रही है, ठीक है। देखिए एक तो ये बात कि आपके पर्सन चाह रहे हैं कि आप इनसे ओपन अप हो, ध्यान से देखिए इस फिगर को, ठीक है, आप इनसे ओपन अप हो, दूसरी बात, ये पर्सन आपको बताना चाहते हैं, आपको भरोसा दिलाना चाहते हैं, इस बार ये आपका टाइम वेस्ट करने के लिए नहीं आ रहे हैं। ये आपको बोलना चाहते हैं कि आप जैसे हो ये ऐसे आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं। हो सकता है आपके पर्सन आपको बार बार बोलते हो कि तुम्हारी वजह से ऐसे हुआ वैसे हुआ, तो ये आपके अंदर चेंजेस चाह रहे हो। पर अभी एज ऑफ now ऐसा लग रहा है ये पर्सन आपको बोलना चाह रहे हैं कि ये आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, ये एक सॉलिड फाउंडेशन चाहते हैं, ठीक है, सॉलिड फाउंडेशन चाहते हैं। ये आपको चेंज नहीं करना चाहते, ना ही आपसे कोई अभी इनको शिकायत है, ठीक है। और ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन आपको ना दुनिया से छुपाते थे कहीं ना कहीं, कि हो सकता है कि नज़र लग जाएगी, या हो सकता है कि आप पे कोई चांस मार लेगा, या फिर ये भी हो सकता है कि इनको शर्म आती थी एक तरीके से, ये भी रीज़न दिखाई दे रहा है। पर व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी कहती है कि ये पर्सन अपने अंदर बहुत ज़्यादा बदलाव कर चुके हैं। जिस ओवर थिंकिंग के जाल में ये इंसान फंसते थे बार बार, उस ओवर थिंकिंग से निकल के यहाँ पे लग रहा है यहाँ पे रीबर्थ हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे टू ऑफ कप्स, जैसे मैंने बोला ना, दोनों तरफ से आने चाहिए लोग और मिलन होना चाहिए, ये होता हुआ नजर आ रहा है। ध्यान से देखोगे तो ये होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि एक इंसान आपके पर्सन की एनर्जी में पिक कर रही हूँ स्पेशली इनको देख के, जो बहुत ही इस रिश्ते में डोमिनेंट रहे हैं, जो बहुत ही इस रिश्ते में हुक्म चलाने वाले रहे हैं, जैसे कि आपके पर्सन, तो ये आप चाहेंगे कि ऐसा ना हो, ठीक है। ये आप चाह रहे हैं कि बिल्कुल भी ये सारी चीज़ें अवॉइड करें। ये चाह रहे हैं सबमिशन, ये आपके सामने सबमिट करना चाहते हैं अपने आप को, ये झुक जाना चाहते हैं आपके सामने ताकि आप इन पर राज कर सको। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप आप बहुत खुश लग रहे हो इनको इस रूप में पाके। यहाँ पे कप्स की एनर्जी हमें ये बता रही है कि कि ये जो पर्सन है ये प्यार का प्याला लेके खड़ा है, और वो प्यार का प्याला आप ठुकरा भी सकते हो और ले भी सकते हो। तो इस चीज़ की आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा पड़ी है कि ठुकराओगे या लोगे, ठुकराओगे या अपनाओगे। तो ऐसा लग रहा है कि इनका दिमाग बार बार यही दोनों ऑप्शंस को सोच रहा है, क्योंकि यहाँ पे दिखाई दे रहा है प्रॉफिट लॉस, ईस्ट और वेस्ट, अप एंड डाउन, दो ऑप्शंस के बीच में इस पर्सन को सॉरी ओके दो ऑप्शन के बीच में इस पर्सन को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है। ध्यान से देख लो, ठीक है।
Harmony, choose wisely. जैसे मैंने बोला ना, दो ऑप्शन के बीच में इनको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो आपके पर्सन आपको ये बोलना चाह रहे हैं, इनके मन में ये है कि कि जो भी आप फैसला लोगे प्लीज़ वो पास्ट के बेस पे मत लेना। ये पर्सन चाह रहा है कि पुरानी जितनी भी गलतियां हैं ना, उनको बिल्कुल भी आप मद्देनज़र मत रखना, ठीक है, उनको बिल्कुल भी आप सोचना मत। ये कह रहे हैं कि जो भी ये आपके लिए बदले हैं, ठीक है, जो भी इनके मन में आपको लेकर भावनाएं चेंज हुई है, आप उसके आधार पर अगर फैसला लोगे तो आप बेटर फैसला कर पाओगे। क्योंकि इस पर्सन को लग रहा है कि कुछ भी हो सकता है, आप हाँ कह सकते हो, ना कह सकते हो, आप ठुकरा सकते हो। तो ये पर्सन दिल से आपको बोलना चाहते हैं कि डार्लिंग जो भी फैसला लोगे मेरे लिए वो सोच समझ के लेना, सोच समझ के लेना। यहाँ पे हारमोनी दिखाई दे रही है क्योंकि आपके फैसले पे इस रिश्ते का सब कुछ डिपेंड करता है, इस रिश्ते का फ्यूचर डिपेंड करता है। ये पर्सन आपको बहुत प्यार से अपनी ओर लेना चाहते हैं। ये पर्सन आपको बहुत प्यार से आपको देख रहे हैं ऐसे जैसे कि आप इनके वर्ल्ड हो, आप इनके बॉस हो। जो आप बोलोगे, ऐसा लग रहा है कि इन्होंने फैसला ले लिया है कि अपनी लाइफ का या इस रिश्ते का हर फैसला ये आपको करने की इजाज़त दे रहे हैं। जो आप बोलोगे, जैसे आप बोलोगे वैसे होगा। तो ये एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है जहाँ पे अब दोनों का रियूनियन मुझे बहुत पास नज़र आ रहा है। देखो, फुल ऑफ इमोशंस, ये पर्सन आपके लिए बहुत इमोशनल महसूस कर रहे हैं इस वक्त। ये पर्सन आपको अपने इमोशंस के बारे में बता देना चाहते हैं और यहाँ पे फ्लावरिंग हो रही है। ऐसा लग रहा है कि एक बार ये पर्सन अगर सामने की ओर आके आपको कुछ बता देंगे तो इस रिश्ते का शायद हो सकता है एक नया रुख बदल जाएगा। ऐसा लग रहा है कि दोनों बहुत अबंडेंट एनर्जी में हो, एक दूसरे को समझ रहे हो, एक दूसरे की आंखों में आंखें डाल रहे हो। ऐसा लग रहा है कि ये कनेक्शन बहुत डीप है और ऐसा लग रहा है आपको कि आपका ये कनेक्शन कभी टूटा ही नहीं था, या ये मान लो ये कनेक्शन टूटा ही इसलिए था ताकि ये कनेक्शन बाद में जुड़ सके। तो यहाँ पे बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो देखने को हमें मिल रही हैं, ठीक है। करीब करीब मुझे ऐसा लगता है कि आपके पर्सन बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको लेके प्यार महसूस कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यार महसूस कर रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो, ठीक है, प्यार इनके आंखों में नज़र आ रहा है। जो ये चीज़ बोल रहे हैं मुझे लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा हिट करने वाली है, बहुत ही टू the point बोलेंगे। यहाँ पे कोई भी घुमा फिरा के बात करते हुए आपके पर्सन मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं। चलिए देखते हैं इस पर्सन का आगे की ओर क्या एनर्जी रहने वाली है।
Three of cups, wheel of wheel of fortune फिर से आगे इधर भी आया था, ठीक है। चेंज, फाइव ऑफ कॉइन्स, फिर से five of coins, five of coins, five of coins. इस पर्सन को मैटर करता है। मुझे लगता है कि ये आपके आंसर का वेट कर रहे हैं, मुझे लगता है कि आपकी तरफ से किसी इशारे का वेट कर रहे हैं, ठीक है। The wheel of fortune देख लीजिए, ये पर्सन बहुत ही अच्छे तरीके से आपके साथ चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं। ये आपको बोल रहे हैं कि चाहे लड़ाई हो, चाहे प्यार हो, चाहे डिफ़िकल्ट सिचुएशन में ये आपके साथ हमेशा खड़े होने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हो सकता है पहले उन्होंने आपका साथ छोड़ा और यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है कि बहुत ही बहुत ही ये पर्सन आपके साथ अपनी हर ड्रीम को पूरा करना चाहते हैं। हर वो ड्रीम जो इन्होंने आपके साथ देखा है, जो हैप्पी फैमिली का ड्रीम देखा है, ये देखा है कि आप इनके लाइफ पार्टनर बनोगे, उसको ये पर्सन इस बार साकार करना चाहते हैं। क्योंकि ऐसा लग रहा है कि इनके घर पे शायद जो भी अथॉरिटी है, बड़े लोग इनको शायद सजेस्ट कर रहे हैं कि तुम्हें उससे अच्छा कोई नहीं मिलेगा, तो जाओ तुम अपनी ज़िंदगी को जी लो। कप्स की एनर्जी मुझे ये बता रही है कि हर कोई इनकी फीलिंग्स को समझ रहा है और आप दोनों को अलग करने वाले भी लोग आप दोनों की तरफ आते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा चेंज है एनर्जी में, पर ये चेंज बहुत अच्छा है, बिलीव मी, ये चेंज बहुत अच्छा है। तो आप दोनों के लिए ही मैं बता रही हूँ, बहुत ही पॉजिटिव रीडिंग है जो आपके पर्सन की तरफ से मुझे करंट फीलिंग के रूप में मिली। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू रीडिंग का लिंक है, देख के ज़रूर जाइएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में मिलते हैं, बातें करते हैं, तब तक के लिए God bless you, bye bye, love you all.